काले बादल और Ramu. एक समय की बात है, एक गाँव में Ramu नाम का एक लकड़हारा रहता था। बहुत दिनों से गाँव में अकाल पड़ा हुआ था। कभी गर्मी से व्याकुल बच्चे कहते, हे भगवान, बारिश कर दीजिए, गर्मी के कारण हम खेल भी नहीं पा रहे हैं, बारिश जल्दी जल्दी आ जाओ। बारिश बिल्कुल भी नहीं हुई। तब लोग बारिश न होने से बहुत परेशान हो गए थे। Ramu भी बहुत परेशान था। उसने उड़कर जाते काले बादलों से बार-बार कहा, यहीं बरसो, यहीं बरसो, हमें बरसात की जरूरत है। कोई बादल न बोला न रुका। वह रूठ कर घर के भीतर जाने वाला था कि एक काला बादल रुक गया। वह बोला, जाते समय तुम यहाँ क्यों नहीं रुके? बरसात के बिना हम सब बहुत परेशान हो रहे हैं।
पानी बरसाने के लिए हमें क्यों कह रहे हो? हम तो बड़े खतरनाक वाले बादल हैं जो बरसते कम और गरजते ज्यादा हैं। हमारे गरजने से सब डर जाते हैं। अभी हमें कहीं और गरजना और बरसना है, हम वहीं जा रहे हैं।
बादल जी, आप हमारे यहाँ कब बरसोगे? हमारे गांव में सब सूखे से बहुत परेशान हैं। आप ही कुछ करिए ना। काले बादल ने कुछ सोचा और कहा,
मुझे आज कहीं और बरसने का आदेश मिला है। मैं कल तुम्हारे यहाँ आऊंगा और बरसूंगा। Ramu, तुम्हारा घर कहाँ है? मुझे उसका पता दे दो। जब पानी से भरा होता हूँ तो बरसने की जल्दी होती है। तुम पता दे दो, मैं आऊंगा और बरस कर चला जाऊंगा।
Ramu खुश हो गया। अरे हमारा घर तो कोई भी दूर से पहचान लेगा। देखो, घर के सामने सात पेड़ हैं, घर के पीछे भी सात पेड़ हैं, घर के दोनों तरफ तीन और बाईं तरफ चार पेड़ हैं, कुल हुए इक्कीस। ऐसा नजारा कहीं और देखने को नहीं मिलेगा।
ठीक है, मैं कल यहाँ आऊंगा और बरसूंगा।
अगले दिन Ramu ने पूरी तैयारी कर ली। उसके घर की छत टूटी हुई थी तो उसने उसकी मरम्मत की और मन ही मन सोचने लगा, आज बारिश होने वाली है, जल्दी जल्दी सारा काम कर लेता हूँ। आज तो मैं खूब मजे करूंगा जब बारिश होगी, खूब नहाऊंगा पानी में। Ramu बारिश का इंतजार करने लगा, लेकिन कोई बारिश नहीं हुई। Ramu उदास हो गया और कहने लगा, अभी तक बारिश नहीं हुई, आखिर क्यों इतना समय लग रहा है? काफी समय बाद काले बादल को Ramu दिखा। वह Ramu के पास आकर बोला,
Ramu, तुम्हारा घर कहाँ है? मुझे ढूंढने पर भी नहीं मिला। तुमने कहा था कि तुम्हारे घर के पास बहुत पेड़ हैं, लेकिन यहाँ तो कोई पेड़ नहीं।
बादल जी, वह पेड़ मैंने काट दिए, मुझे पैसों की जरूरत थी ना, शायद इसीलिए आपको मेरा घर नहीं मिला होगा।
हम बादल तो ऊपर उड़ते हुए पेड़ों से ही जगह को पहचानते हैं। पेड़ नहीं तो बरसात नहीं। जब पेड़ होंगे तभी मैं बरसूंगा। हम बादल पेड़ों के होने की वजह से ही बरसते हैं। अब मैं अगले वर्ष आऊंगा, तुम तब तक खाली जगहों में पेड़ लगाओ।
Ramu को अपनी गलती पर पछतावा हुआ। उसने सभी गाँव वालों से कहा, हमें सभी जगह पेड़ पौधे लगाने होंगे। अगर हमने ऐसा किया तभी तो बारिश होगी।
Ramu, अगर ऐसा करने से बारिश होगी तो हम ज़रूर तुम्हारे साथ मिलकर पेड़ पौधे लगाएँगे।
Ramu ने गाँव वालों की मदद से खाली जगह पर पेड़ पौधे लगाए। एक साल तक उसकी देखभाल की। अगले साल जब बादल आया तो Ramu के गाँव में ढेर सारे पेड़ लगे हुए थे। काला बादल खुश हुआ और मन ही मन बोला,
अब मैं यहाँ ज़रूर बरसूँगा। पहले इस गाँव में कोई पेड़ पौधे नहीं थे, लेकिन अब ढेर सारे पेड़ पौधे हैं। अब तो मैं ज़रूर बरसूँगा।
काला बादल बहुत खुश हुआ और खूब बरसा। Ramu ये सब देखकर बहुत खुश हुआ और काले बादल से कहा, धन्यवाद बादल जी, आपने मुझे बहुत अच्छे से सब कुछ समझा दिया। अब मैं कभी पेड़ों को नहीं काटूँगा और बाकी सभी गाँव वाले भी हर साल ढेरों पेड़ पौधे लगाएँगे और सब बहुत खुशी खुशी रहेंगे, कभी सूखा नहीं पड़ेगा।